हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रांशु, सभी का स्वागत करता हूं CryptoVel के बिल्कुल फ्रेश वीडियो के अंदर। तो दोस्तों पे बात करी जाए BITCOIN के बारे में, तो कल मैंने आपको बताया था कि ये एक ascending triangle sorry rising wedge है, जिसके हिसाब से मार्केट जो है वो नीचे ड्रॉप कर सकता है, जिसके अकॉर्डिंग जो हमें सबसे अच्छा एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट देखने को मिलेगा वो देखने को मिलेगा अराउंड 41,000 से 42,000 के आसपास। करंटली अगर बात करिए तो BITCOIN एक अच्छा खासा मोमेंटम लिया है, तो अभी भी आप कह सकते हैं कि BITCOIN बुलिश है। एंड जो हमने एक्सपेक्ट करा था कि मार्केट थोड़ा नीचे आके बाउंस करेगा, वो चीज़ इस टाइम पे नहीं हो पाई एंड मार्केट डायरेक्टली मोमेंटम दे चुका है। तो अब हमें एंट्री कहाँ मिल सकती है? तो अब जो इंपॉर्टेंट एरिया है वो है ये वाला रेजिस्टेंस। हालांकि दो बार टेस्ट हो चुका है, तो इसके चांसेस ज़्यादा है कि इसी लेवल के अंदर BITCOIN इसको ब्रेक कर दे। और अगर ये लेवल हमें अभी ब्रेक होता हुआ मिलता है 46,800 का, देन हम लोग दोबारा से री एंट्री इसी लेवल के ऊपर ले सकते हैं। एंड हमारा जो टारगेट है वो लगभग लगभग $50,000 पे हम सेट करके चल सकते हैं। हालांकि इस टारगेट में कोई भी चेंजेस नहीं है, जो मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, लेकिन यहाँ पे शॉर्ट टर्म के टारगेट्स होते हैं जो कि आप कह सकते हैं दो तीन तीन दिन के टाइम फ्रेम में चीज़ें यहाँ पे बनती हैं। इसके साथ बात करते हैं हम लोग ई एम ए रिबन के बारे में। तो ई एम ए रिबन का जो बॉटम आप कह सकते हैं जिस एरिया था वहाँ से मार्केट बाउंस हो चुका है, लेकिन स्टिल जो रेजिस्टेंस है वो 46,800 के आसपास है एंड इसका ब्रेक होना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इंडिकेटर की बात करें तो मैकडी भी बुलिश होता हुआ मिल रहा है, आरएसआई की बात करें तो 60 के ऊपर आता हुआ भी मिल रहा है, जो कि एक अच्छा सिम्टम है जो मार्केट में थोड़े से बुलिश मोमेंटम क्रिएट कर सकता है। एंड हाँ, फिलहाल में चार्ट थोड़े से हौच-पौच हो गए, तो मैं इसमें से इन कुछ चीज़ों को रिमूव कर देता हूँ जिससे कि हम लोग चार्ट को और ज़्यादा बेटर तरीके से देख सकें। और यहाँ पे इसको भी अब हम रिमूव कर देते हैं। अब हमारे लिए जो वेटिंग प्लेस है वो बस इतना है कि मार्केट इसको ब्रेक करे, इसके ऊपर होल्ड करे और मार्केट यहाँ से 50,000 का जो टारगेट है उसके लिए यहाँ पे सेट कर सकता है। तो इसको हम लोग ले लेते हैं और इसका भी कलर जो है वो वाइट कर लेते हैं ताकि हमें आगे आने वाली वीडियोस में भी इसी चीज़ को कंटिन्यू यहाँ पे कर सकें। बाकी दोस्तों अगर आप भी इसी तरीके का TECHNICAL ANALYSIS सीखना चाहते हैं तो TECHNICAL ANALYSIS के कोर्स के ऊपर चल रहा है यहाँ पे डिस्काउंट 20% का इंडिपेंडेंस से सेल के हिसाब से। तो यहाँ पे अगर अभी तक आप ज्वाइन नहीं करें तो आप कर सकते हैं, जहाँ पे आप 20% का डिस्काउंट ले सकते हैं इस कोर्स के ऊपर। और इस कोर्स को करने का केवल आप क्रिप्टो में नहीं बल्कि फॉरेक्स में, कमोडिटी में, स्टॉक में, यानी कि सभी के सभी फाइनेंशियल मार्केट के अंदर बेसिक से लेकर एडवांस चीज़ों को सीख सकते हैं टेक्निकल वाइज में। और ज़्यादा अधिक जानकारी के लिए आप डायरेक्टली मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं मेरी इस email I D pixel snapshot at the Gmail dot com के ऊपर, या फिर आप डायरेक्टली मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं मेरी इस Telegram I D at the rate CryptoVel के ऊपर। इन दोनों के अलावा मेरा कोई और एड्रेस यहाँ पे नहीं है। आते हैं दोस्तों वापस BTC के चार्ट पे। तो यहाँ पे मैंने आपको बता दिया कि BTC के अंदर अभी क्या-क्या चीज़ें चल रही हैं। एंड यस, अगर मार्केट यहाँ से रिजेक्ट करता है देन डेफिनेटली हमारे पास ये वाली जो रेंज है ये एक सपोर्टिव रेंज रहने वाली है, जो कि मार्केट को एक अच्छे खासे लेवल पे सपोर्ट प्रोवाइड करेगी। तो अगर ऐसे कोई भी रिजेक्शन होता है, क्योंकि ऐसी ज़रूरी नहीं है कि मार्केट ऊपर जाए तो रिजेक्शन नहीं हो सकता, इवन दैट मार्केट के अंदर ये भी पॉसिबिलिटी होती है कि मार्केट पंप हो जाए और वापस से डंप हो गई, इसी तरह नीचे की तरफ गिर जाए, जिसे कि हम लोग फेक आउट यहाँ पे कहते हैं। तो कोई भी एक पॉसिबिलिटी यहाँ पे बन सकती है, लेकिन हमारे लिए अभी की पॉसिबिलिटी यही है कि मार्केट इसको ब्रेक करता है, इसके ऊपर होल्ड करता है, तो हम लोग लॉन्ग की पोजिशन पे जा सकते हैं, जो कि $50,000 तक यहाँ पे जा सकती है। यहीं पे बात करते हैं सीएमई गैप के बारे में, तो वो फिल हो ही जाएगी, क्योंकि अब अगर प्राइसेस ऊपर जा रहे हैं ऑब्वियसली बात है, तो ये वाली सीएमई गैप को आप थोड़ा आप मान सकते हैं कि ये फिल हो जाती है। इसके ऊपर अगर कोई न्यू गैप बनती है तो वो आने वाले वीकेंड के बाद हमें पता पड़ जाएगी। नेक्स्ट पे बात करते हैं डोमिनेंस के बारे में। एंड डोमिनेंस में हम लोगों ने बात करी थी कि ये कहीं ना कहीं ड्रॉप हो रही है, स्टिल ड्रॉप हो रही है, बट यहाँ पर आप देखेंगे तो थोड़ा सा बुलिश मोमेंटम देखने को मिला है। मे बी शायद हमें फोर आवर के अकॉर्डिंग शायद कुछ बुलिश सिम्टम्स देखने को मिल जाए। तो अगर हम लोग इस पॉइंट की बात करते हैं तो यस, आरएसआई के अंदर हम लोगों को एक बुलिश डाइवर्जन देखने को मिल रहा है, जिसके अकॉर्डिंग ये थोड़ा सा बाउंस बैक कर सकता है 46 के आसपास, तो आप इस पर थोड़ा ध्यान दे सकते हैं। बट इंपॉर्टेंट यह है कि मार्केट यहाँ पे जो ब्लू लाइन है इसके ऊपर आए, क्योंकि इसके ऊपर अगर नहीं आती डोमिनेंस देन कहीं ना कहीं ये एक बुरा सिम्टम हो सकता है और ये वाला जो लेवल है बहुत टाइम तक इसको होल्ड नहीं कर पाएगा फिर। तो इंपॉर्टेंट है कि इसके अगर बुलिश सिम्टम बनते हैं तो पहले तो ये जो व्हाइट लाइन है इसको ब्रेक करें, इसके ऊपर टेस्ट करें 46, और इंपॉर्टेंट रहेगा ब्लू लाइन के ऊपर जो कि हमें 47% के ऊपर यहाँ पे मिलने वाली है। अगर हम लोग बात करते हैं अदर के बारे में, तो जैसे मैंने आपको कल बताया था कि मार्केट इसके अंदर गिर सकता है, एग्जैक्टली टच होकर बाउंस कराए, वापस एक बार चांसेस है कि अगर थोड़ा सा इसके अंदर गिरता है तो कहीं ना कहीं जो अदर की डोमिनेंस है वो इसके अंदर शफल कर सकती है और फिर हमें पंप देखने को मिल सकता है। अगर ये वापस अंदर गिरती है तो आपको अल्टकॉइन के अंदर फाइव टू टेन परसेंट का ड्रॉप देखने को मिल सकता है, लेकिन जो बाउंस आएगा, देखिए छोटे से बाउंस में आज बहुत सारे कॉइन्स भी पंप हुए हैं, तो अगर ये दोबारा बाउंस आता है तो आपको एक अच्छा हेल्दी अल्ट सीजन देखने को मिलेगा। और हमारे लिए टारगेट ये वाला होगा क्योंकि अभी हम इसको ब्रेक कर गए। इसका फेकआउट तभी हो सकता है जब ये वाली जो ब्लू लाइन है इसके नीचे आपका कोई भी डेटा आ जाता है, देन हम उसको फिर फेकआउट की कैटेगरी में रख सकते हैं। एंड कुछ और भी कह सकते हैं कि आपके मैटर्स या और भी पैरामीटर्स रहने वाले हैं जिसके बाद हम उसको एक बियर की कैटेगरी में डालेंगे। लेकिन मार्केट के लिए बुलिश है, कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पर जो अभी का मेजर सपोर्टिव लेवल हमें देखने को मिलता है इस पॉइंट पे, वो है यहाँ पे 11.8, यानी कि इसके आसपास तक भी अगर आपकी अदर लॉट डी गिर जाती तो भी अल्ट कॉइन के अंदर एक बाउंस बैक आने की प्रोबेबिलिटी बनी रहेगी। नेक्स्ट पे बात करते हैं इथेरियम के बारे में। तो जो मैंने आपको बताया था कि इथेरियम का ये सपोर्ट है, इसके अंदर मार्केट आया है और कहीं ना कहीं मार्केट ने एक अच्छा खासा बाउंस है। हालांकि एकदम बॉटम एरिया को तो टेस्ट नहीं करा, बट इसका जो ऊपर एरिया था, अपरी एरिया जिसे हम कह सकते हैं, उसको टेस्ट करके मार्केट ऊपर की तरफ चला गया। तो ये वाला जो पैटर्न है ये ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट कंप्लीट हम बोल सकते हैं। बट इसमें भी अब सेम चीज़ आ गई है जो कि है हमारे पास रेजिस्टेंस वाली, यानी कि मार्केट को इथेरियम को भी अगर ऊपर पंप करना है तो एटलीस्ट ये रेजिस्टेंस ब्रेक करना होगा, जिससे कि हमारा टारगेट 3600 का वहाँ पर अचीव हो सके।
इसके साथ बात करें तो इंडिकेटर बुलिश ही दिख रहे हैं, तो आई थॉट कि ये ब्रेक हो जाएगा। और जैसे हमने BITCOIN की बात करी थी तो ये भी यहाँ पे ब्रेक होता है तो हमें इस एरिया तक मार्केट जाता हुआ फिर मिल सकता है। बट यहाँ पे कोई भी रिजेक्शन नहीं होना चाहिए, अगर कोई रिजेक्शन होता है तो फिर यहाँ पे प्राइसेस के अंदर ड्रॉप भी देखने को मिल सकता है। ई एम रिबन के अकॉर्डिंग अगर आप बात करते तो वो लास्ट वाले से सपोर्ट का बाउंस हुआ है, तो अभी के लिए जो करंट सपोर्ट है वो थ्री वन फिफ्टी के आसपास है, तो आप वापस से उसको कंटिन्यू यहाँ पे कर सकते हैं। एंड अगर सी एम ई गैप के हिसाब से बात की जाए तो ऊपर तो कोई सी एम ई गैप अभी नहीं है, तो हमारा जो थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड का जो टारगेट है उसी को हम मार्क यहाँ पे करने वाले हैं। नेक्स्ट पे बात करते हैं लाइट कॉइन के बारे में, जिसको मैंने आपको बता ही दिया था कि इसका एक हैवीएस्ट सपोर्ट है बेसिकली नीचे, और ये एक लोकल सपोर्ट है इस पॉइंट पे, जिससे ही मार्केट डायरेक्टली बाउंस कर गया। तो अगर आपने यहाँ से भी ट्रेड ले लिया था तो इट्स वेरी गुड, आपको एक और ट्रेड देखने को मिल जाता है। बट अगर नहीं लिया है और अगर कोई भी हमें एक और डंप देखने को मिलता है अराउंड 174, 173 के आसपास, तो हम दोबारा से यहाँ पे रेडी हो सकते हैं। एंड जो हमारा टारगेट है 220 से 226 का, उसको भी हम जल्दी अचीव होता हुआ यहाँ पे देख सकते हैं। इंडिकेटर बुलिश हो गए तो इनमें कोई ज़्यादा चेंजेस नहीं है। ये मेरे रिबन के अकॉर्डिंग भी आप देखें तो मार्केट लगभग लगभग इसको अच्छे से सपोर्ट कर रहा है। नेक्स्ट वन की बात करें तो ये है दोस्तों चेन लिंक, जो कि नीचे आया था बट इसी लेवल को वापस होल्ड करके ऊपर पंप हुआ है। बट अभी भी यहाँ पे थोड़ा सा दिक्कत है क्योंकि इसने अपने पिछले हाई को अभी तक ब्रेक नहीं करा है, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपका twenty three, uh, twenty seven point three यहाँ पे ब्रेक होता है तो चांसेस ज़्यादा बढ़ेंगे कि मार्केट इसको होल्ड करे, नहीं तो फिर चांसेस है कि मार्केट अगर थोड़ा भी डिप करता है देन फिर अपनी जो, अ, चेंजेस हैं उनको यहाँ पे कर सकता है। तो मे बी पॉसिबल है यहाँ पे एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल या कोई सी चीज़ हमें बनती हुई मिल जाए। और हाँ, अगर यहाँ पे हमें बड़ी बुलिश कैंडल्स देखने को मिलती हैं, जैसे कि ये तीसरी वाली कैंडल है, देन फिर ये सही रहेगा, इसका हाई टूटता है तो मार्केट कहीं ना कहीं थर्टी वन को जल्दी अचीव फिर यहाँ पे कर सकता है। नेक्स्ट वन की बात करें तो यह है binance कॉइन, जिसमें वापस से बाउंस आया। जैसे मैंने आपको बताया था कि इसमें दो लेवल्स हैं। सबसे पहला जो एरिया वो यही वाला था 370 के आसपास का, जहाँ से मार्केट ने ऑलमोस्ट बाउंस कर लिया। आप कल की वीडियो में ये चीज़ देख सकते हो जाके। और दूसरा लेवल था ये वाला, तो यहाँ से मार्केट ने अच्छा बाउंस दिया, बट अभी सभी कॉइन्स की तरह इसमें भी आपको एक रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा है जो कि 402 से 408 डॉलर के बीच में। और ये रेजिस्टेंस अगर क्लियर हो जाता है, आ, मतलब आप कह सकते हैं ब्रेक होता है, तो जितनी हाइट इस वाले मोमेंटम की थी उतना ही हम टारगेट फिर सेट कर सकते हैं, जो कि अराउंड 446 के आसपास होने वाला है। बट ध्यान रखें यहाँ पे कोई भी रिजेक्शन नहीं चाहिए, क्योंकि रिजेक्शन अगर कोई भी मिलता है तो ये आ, एक तरीके से डबल टॉप की तरह एक्ट करेगा, जहाँ पे फिर प्राइसेस नीचे 358 तक भी ड्रॉप कर सकते हैं। तो इंपॉर्टेंट है इसको पहले ब्रेक करें, four zero nine, four zero ten dollar आप उसको समझ सकते हैं। नेक्स्ट वन की बात करें तो यह है एक्सआरपी, जो कि अंदर की तरफ अभी घूम रहा है। हमारा बेसिकली जो मोटिव था वो था पॉइंट नाइन्टी के आसपास, हालांकि प्राइस नीचे गिरा है पर पॉइंट नाइन्टी वन से ही बाउंस हो गया, तो एंट्री थोड़ी सी मिस हो चुकी है। अब जो हमें दोबारा एंट्री मिलेगी वो इसके ब्रेक के बाद ही मिलेगी। यहाँ पे अगर वन डॉलर का ब्रेकआउट हमें मिलता है तो जो लेवल्स मैंने आपको पहले बताए थे 1.3 तक, हम उसको यहाँ पे फाइनली लेके चलने वाले हैं। तो इंपॉर्टेंट है कि जो एक्सआरपी है वो उसको ब्रेक करे, इसके ऊपर रहे, ताकि हमें 1.3 तक का जो टारगेट है वो यहाँ पे देखने को मिल सके। और अगर कोई करेक्शंस आते हैं और मार्केट पॉइंट नाइन्टी के ऊपर रहता है तो हम दोबारा से री एंट्री के लिए यहाँ पे सोच सकते हैं।
NEO की अगर बात करें तो NEO की में भी बाउंस मिल चुका है। येलो लाइन मैंने आपको बताया था कि दो सपोर्टिव लेवल्स हैं, येलो लाइन भी इसको एक तरीके से सपोर्ट ही दे रही है। थोड़े से ऊपर से मार्केट बाउंस हुआ है एंड अच्छा खासा मोमेंटम दिया है, तो अभी के लिए आप 58 का टारगेट ही लेके चल सकते हैं। नेक्स्ट वन की बात करें तो यह है दोस्तों डॉट। इसका जो मेजोरिटी सपोर्टिव लेवल है वहाँ तक प्राइस नहीं आया, बट अगर आप चाहें तो इसको थोड़ा सा बड़ा करेंगे तो एग्जैक्टली प्राइस वहाँ पे हिट करके गया है, बट इसको नहीं मान सकते कि थोड़ा सा ऊपर था, हमने बॉक्स कल नीचे लगाया था। बट अभी करंटली जो रेजिस्टेंस है वो थोड़ा ब्रेक हुआ है एंड ईज आउट होने की कोशिश कर रहा है। इस लेवल के ऊपर आपका मार्केट होल्ड कर रहा है twenty one point three, twenty point, twenty one point nine, तो वही वाली डेप्थ वाला कॉन्सेप्ट आपका यहाँ पे लग सकता है। और ये डेप्थ के अकॉर्डिंग शॉर्ट टर्म के अंदर हम लोग ट्वेंटी फोर डॉलर तक अप्रोच करता हुआ डॉट को यहाँ पे देख सकते हैं। नेक्स्ट वन की बात करें तो यह है दोस्तों BITCOIN के, जो कि एक्जैक्टली उसी के सपोर्ट लेवल पे आके बाउंस करके गया है एंड अभी के लिए तो ये रेजिस्टेंस थोड़ा सा हैवी है 638 से लेकर 640, ये वाला लेवल जैसे हमें ब्रेक करता हुआ मिलता है और जो हमारा सेकंड टारगेट है 748 टू 50 डॉलर, वहाँ तक मार्केट फिर हिट कर सकता है। नेक्स्ट वन की बात करें तो ये है दोस्तों सोल, इसमें कोई खास चेंजेस नहीं है और मैंने आपको कल ही बताया था कि मार्केट नीचे आता है तो ये ऊपर बाउंस कर सकता है। इसी लेवल से थोड़ा सा नीचे गया था बट इतना चलता है हल्का फुल्का, और यहाँ से जो हमारा लेवल था वो था 13% का, पर जो मार्केट मोमेंटम दिया है वो लगभग 10% दिया है। तो अगर आपने कल की वीडियो देखी थी तो सोल में आपने मे बी शायद यहाँ पे प्रॉफिट बनाया होगा। नेक्स्ट वन की अगर बात करें तो यह है दोस्तों कार्डानो, जिसमें हमने थोड़ी ड्राइंग थोड़ी ज़्यादा ही कर दी लगता है, क्योंकि मार्केट यहीं की यहीं पर राउंड होकर ऊपर की तरफ चला गया और हमारा जो नेक्स्ट टारगेट है 2.13 डॉलर का, उसको यहाँ पे हिट करने जा रहा है। एंड ये टारगेट I thought कि कल सुबह तक हिट हो जाना चाहिए मैक्स प्रॉब्ली केसेस में। अगर मार्केट यहाँ पे थोड़ा सा डाउनवर्ड भी होता है तो भी यहाँ पे करीबन करीबन कल शाम तक या फिर कह सकते हैं कि संडे तक ये टारगेट हिट हो सकता है। तो आप कह सकते हैं कि अभी जो कार्डानो है वो एक अच्छे परफॉर्मेंस में चल रहा है। और लास्ट में मैंने बताया था कि जो ये वेज है ये जब भी ब्रेक होगा तो अपने हाइट को टेस्ट करने की कोशिश करेगा। इवन that उसको ब्रेक कर चुका है तो अगर आप इस लाइन को थोड़ा ऊपर से भी काउंट करने की कोशिश करते हैं इस तरीके से, तो अकॉर्डिंग इस वेज के हाइट अभी भी 2.45 के आसपास है, यानी कि प्राइसेस ने जो मोमेंटम लिया है वो एग्जैक्टली सही जा रहा है। बस यहाँ पर अभी ये रेजिस्टेंस आएगा, इसमें अगर इसी तरीके का कोई फॉर्मेशन बनता है तो मार्केट एक और डिप देने के बाद हमें 2.4 तक देखने को मिलेगा। पर अभी के लिए आप 2.13 के आसपास टारगेट सेट करके यहाँ पे चल सकते हैं। तो I hope आपको सारे पॉइंट समझ आ गए होंगे। आप अपने चार्ट पे जाइए, वहाँ पे जाके ड्रॉ कर लीजिए ताकि आप भी इसी तरीके से ट्रेडिंग को यहाँ पे कर सकें। तो बस दोस्तों इतने ही थे आज के कॉइन। अब चलते सीधे अपनी न्यूज़ पे। सबसे पहले न्यूज़ की बात करें तो यार ये ओपन सी की तरफ से एंड एनएफटी का जो बूम है वाकई बड़ा गजब चल रहा है, कॉइन्स भी अच्छे पंप कर रहे हैं। एंड इस टाइम पे बात करें तो यहाँ पे जो वॉल्यूम का एक्सप्लोइट हुआ है वो 76,000% के अभाव हुआ है एंड ये बहुत बड़ी बात है। अगर आप इसका देखें तो इसने भी कहीं ना कहीं वन बिलियन डॉलर का जो ट्रांजैक्शन वॉल्यूम है वो यहाँ पे एक्वायर करा है और 1.18 मिलियन ओपन सी के ऊपर जो ट्रांजैक्शन है वो प्रोसेस हुए हैं। तो ओपन सी की बात करें 2018 में बहुत कम था, फिर 2019 में 8 मिलियन हुआ, 2020 में 24 मिलियन हुआ एंड अब कहीं ना कहीं ये वन बिलियन के आसपास यहाँ पे हो चुका है, जो कि इन्होंने खुद ने यहाँ पे चीज़ों को बताया हुआ है। तो एनएफटी का क्रेज़ है, इट मीन कि एनएफटी के मार्केट में अभी भी जगह है आने के लिए, क्योंकि वन बिलियन जैसे कि स्टार्टिंग है, अगर ये वन ट्रिलियन तक पहुँच भी पहुँचता है तो भी हमें बहुत ज़्यादा रूम और स्पेस देखने को मिल सकता है। हालांकि नंबर्स बड़े लगते हैं, बट क्रिप्टो के आने के बाद से I don't think कि नंबर्स यहाँ पे बड़े लगने चाहिए। अगली दोस्तों अगर खबर की बात करें तो यार ये जैक डोर्सी की तरफ से एंड कहीं ना कहीं इथेरियम के साथ थोड़ा पंगा यहाँ पे चल रहा है, क्योंकि यहाँ पे जो इथेरियम है इन्होंने बोला कि सिर्फ वो अकेला ऐसा नहीं जो कि पूरी की पूरी टेक्नोलॉजी को डिस्टर्ब कर सकता है, और इनकी बात सही भी है क्योंकि एक कंपनी मार्केट को कभी भी एकदम से डिस्टर्ब नहीं कर सकती, उसमें बहुत सारे इंग्रेडिएंट की ज़रूरत यहाँ पे होती है। तो बेसिकली एक पर्सन है यहाँ पर इनके ट्विटर पे बता रहे थे कि भाई आपको अपने आ, मतलब जो आपका ट्विटर है उसके अंदर इथेरियम के भी यहाँ पे चीज़ों को लाना चाहिए ताकि हम स्टोर कर सकें एनएफटी को। तो उन्होंने बताया कि मैं एग्री करता हूँ, बट ऑलरेडी हमारे पास लाइटनिंग वॉलेट है, हालांकि सारी चीज़ें धीरे धीरे यहाँ पे बिल्टअप होने वाली हैं। अगली दोस्तों खबर की बात करें तो दोस्तों यार ये रियल एस्टेट की तरफ से आपके हिसाब से रियल एस्टेट का मार्केट कैप कितना होगा, अगर आप एक एजम्पशन दें तो कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। लेकिन अगर इस रियल एस्टेट के मार्केट को यहाँ पे टोकनाइज करा जाता है तो यहाँ पर पोटेंशियल है कि 1.4 ट्रिलियन का मार्केट यहाँ पे स्लोली स्पेस कर सकता है। एंड ये जो 1.4 ट्रिलियन है ये पूरा मार्केट नहीं है, ये जस्ट 0.5% मार्केट होगा जो कि अगले पाँच साल में टोकनाइज करके यहाँ पे एक्वायर करा जा सकता है, जिसकी वैल्यूएशन यहाँ पे 1.4 ट्रिलियन होगी। लेकिन अगर हम ग्लोबल यहाँ पे बात करते हैं प्रॉपर्टी के मार्केट की तो वो है 280 ट्रिलियन, 280 ट्रिलियन, तो एक बहुत बड़ा मार्केट है। अगर 0.5 भी आता है तो धीरे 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 चीज़ें सुधरने लगेंगी और आने वाले 10-15 सालों के अंदर हम बहुत सारी चीज़ों को टोकनाइज होता हुआ भी यहाँ पे देख पाएंगे। अगली दोस्तों पे खबर आ रही है BITCOIN की तरफ से। BITCOIN की जो डिफिकल्टी लेवल है वो बढ़ना स्टार्ट हो गया, उनके अंदर जंप आना स्टार्ट हो गया और ये एक बहुत अच्छी बात है क्योंकि ज़्यादा डिफिकल्टी लेवल होगा इट मीन कि BITCOIN का नेटवर्क और ज़्यादा सिक्योर यहाँ पे होने वाला है। चाइना से पिछली बार भगा दिया था तो अब बाकी माइनर जाके कहीं ना कहीं सेटल होने की कोशिश कर रहे हैं। और अगर आप BITCOIN के डेटा के हिसाब से देखें तो ये जो पीक हमें डंप देखने को मिला था, अब यहाँ पे कहीं ना कहीं रिकवरी आना स्टार्ट हुई है, जिसमें कि जो थर्टीन पेटा हैश के आसपास की पावर थी वो थोड़ा सा बढ़ के यहाँ पे फिफ्टीन के आसपास पहुंची है। तो ये एक अच्छा सिम्टम है, लेकिन इसकी रिकवरी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर छः महीने में देखें तो हम टू फिफ्टी पेटा हैश के आसपास थे, आई थिंक पेटा हैश ही है यहाँ पर, एक बार मैं इसको कंफर्म कर लेता हूँ, टेरा हैश, सॉरी टेरा हैश थे। तो यहाँ पर इसको थोड़ा सा मोमेंटम मिलना चाहिए और वापस अगर इसको ब्रेक करता है तो BITCOIN के प्राइसेस को भी ये चीज़ें फॉलो यहाँ पे कर सकती हैं। अगली दोस्तों खबर की बात करें तो दोस्तों आ रही है चेन लिंक की तरफ से। चेन लिंक ने दोस्तों यहाँ पर अपना जो ओरेकल का डेटा है उसको एर्बिट्रम के ऊपर यहाँ पे शिफ्ट कर लेना चालू कर दिया। शिफ्ट नहीं मतलब आप कह सकते हो कि एक और चेन वहाँ पे चालू करिए जहाँ पे कि आप ओरेकल का डेटा वहाँ पे स्टोर कर सकते हो और एर्बिट्रम आपको नहीं पता क्या है तो जैसे मैटिक यहाँ पे लेयर टू सॉल्यूशन था उसी तरीके से एर्बिट्रम भी है जो कि यहाँ पे इथेरियम की स्केलिंग सॉल्यूशन के लिए हेल्प यहाँ पे करने वाली है। और बेसिकली इसका बारे में मैंने आपको पिछले बार भी बताया था कि उसी तरीके का, तो इस प्रोजेक्ट पे भी ध्यान रखें। बाकी इस प्रोजेक्ट को मैं किसी दिन है ना डिटेल में कवर करूंगा क्योंकि इसमें आप अपना खुद का डैप यानी कि डी एप्लीकेशन बना सकते हैं बिना किसी मगजमारी के, और वो भी लेयर टू पे, जिसमें फीस बहुत ज़्यादा नॉमिनल है। अगर आपको लगता है तो मैं डेफिनेटली आने वाले वीक में इसको भी कवर यहाँ पे कर लूँगा। अगली दोस्तों पे खबर आ रही है फ्री टॉन की तरफ से। फ्री टॉन के अंदर चैटेक्स और वो सब मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। टेलीग्राम ज्वाइन नहीं करा तो कर लीजिए, वहाँ पे ये सारी चीज़ें चलती रहती हैं, चैटेक्स और उनके जो ऑफर्स हैं वो भी आपको मिलते रहते हैं। तो यहाँ पे बेसिकली फ्री टॉन भी उन्हीं के एक इनिशिएटिव है जहाँ पे कि वो इसको डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, जिसके बारे में मैंने पहले एक वीडियो में बताया हुआ है। अब ये लोग यहाँ पे टॉन का swap 2.0 लेकर आ चुके हैं एंड ये बेसिकली वैसे ही swap है जैसा अभी तक हमने यूज़ करा, आप यहाँ पे देख सकते हो। इसके साथ इन्होंने और भी चीज़ यहाँ पे बिल्ड करनी है, जैसे कि ब्रिज बिल्ड कर दिया जहाँ पे कि आप इथेरियम और यहाँ पे सारी चीज़ों को शिफ्ट कर सकते हो और आपको गैस फी पे ज़्यादा खर्चा नहीं आएगा। प्लस यहाँ पे टॉन का क्रिस्टल वॉलेट भी आ गया जहाँ पे कि आपको सारी चीज़ स्टोर कर सकते हैं। तो बेसिकली इनका जो TON swap है वो फुल्ली फंक्शनल है और यहाँ पे ऑपरेट भी हो रहा है। तो आप चाहे तो टोकन पेयर, पूल्स पेयर, ये सारी चीज़ें यहाँ पे देख सकते हैं। हालांकि अभी वॉल्यूम इतना ज़्यादा नहीं है, बट हाँ धीरे धीरे वॉल्यूम इसमें आना स्टार्ट हो रहा है, तो ये धीरे धीरे यहाँ पे एक्वायर कर लेगा मार्केट में चीज़ों को। तो अगर आप टॉन को देखते हैं, आप ऑलरेडी इससे थोड़ा बहुत भी पार्ट है, तो आप चेकआउट यहाँ पे फिर कर सकते हैं। अगली दोस्तों पे जो खबर आ रही है दोस्तों वो यहाँ पे आ रही है, आज की बेसिकली हमारी आखिरी खबर है, ये आ रही है दोस्तों Dogemon Go की तरफ से। पोकेमोन गो तो आप सभी लोगों ने खेला होगा, नहीं भी खेला तो नाम जरूर सुना होगा। तो उसमें कैसा था, अब उसी गेम को यहाँ पे Dogemon Go के नाम से बना दिया है और इसको खेल के आप डॉगी कॉइन यहाँ पे अर्न कर सकते हो। तो अगर आप चाहते हो कि कुछ फ्री में करा जाए तो डॉगी गो यहाँ पे आप जा सकते हैं। ये बेसिकली उन्होंने ट्विटर पे इनका वीडियो डाला था, हालांकि वीडियो इतना इंटरेस्टिंग मुझे लगा नहीं क्योंकि इसमें इतना कुछ क्लियरिटी नहीं थी, लेकिन इनकी जो वेबसाइट है उस पर आप डायरेक्टली चेकआउट कर सकते हो। और पीछे का जो बैकग्राउंड है वो देख के लग रहा है कि हमें शायद इसको रियल वर्ल्ड में ही खेलना पड़ेगा। तो देखते हैं कि मैं शायद एक बार ट्राई करूँ, कोई वीडियो इसके ऊपर बनाने की हो तो बना दूँ, तो आपको शायद उससे एक आइडिया यहाँ पे लग जाएगा कि क्या चीज़ें चल रही हैं। लेकिन हाँ, ये अच्छी बात है कि एंड्रॉयड आईओएस दोनों के ऊपर अवेलेबल है, आप चाहो तो ट्राई करके देख सकते हो। बट इसमें I think कुछ थोड़े से भी बग्स हैं क्योंकि नीचे यहाँ पे जो यूज़र्स है वो थोड़ा रिपोर्ट कर रहे थे कि इसकी वजह से जो चीज़ें वो थोड़ी सी स्लो हो रही हैं, क्रैश मोबाइल में देखने को मिल रहा है। तो नई चीज़ों में थोड़ा सा रहता है। और इन्होंने भी बोला है कि अभी ये जो चीज़ें डेवलपमेंट के अंडर हैं, बट ये एक ऑगमेंटेड रियलिटी का गेम है, तो I thought कि हमें बाहर ही खेलना पड़ेगा। अगर एक अच्छा गेम होता है तो मैं आपको ट्राई करके बताता हूँ और इसके बाद फिर हम देख सकते हैं कि क्या इसको खेल के कितने डॉगी कॉइन हम यहाँ पे आखिरकार कमा सकते हैं। सो I hope दोस्तों वीडियो आपको पसंद होगी। दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो डिसलाइक करिएगा। चैनल पर दोस्तों फर्स्ट टाइम आए तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और साइड में दिए गए नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल के ऊपर क्लिक कर लें ताकि मेरे आने वाली सब वीडियो की इन्फॉर्मेशन प्रॉपर टाइम पे पा सकें। एंड हम थर्टी थाउजेंड सब्सक्राइबर में सिर्फ टू हंड्रेड मेंबर दूर हैं, तो जल्दी से सब्सक्राइब करें, शेयर करिए ताकि हम भी इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा ग्रो कर सकें और ज़्यादा लोगों तक TECHNICAL ANALYSIS और बाकी इन्फॉर्मेशन को यहाँ पे पहुँचा सकें। तो मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो कुछ इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए have a great day and bye bye.